हम में से हर कोई चाहता है कि हमारे बाल लंबे हो, घने हो और हमारा हेयर फॉल स्टॉप हो जाए। और वहीं दूसरी तरफ हम में से हर किसी को हेयर का कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर है, चाहे वो डैंड्रफ हो, चाहे वो इचिंग हो, चाहे वो ड्राई स्कैल्प हो या चाहे वो हेयर फॉल हो। लेकिन इसका रीजन सिर्फ ये है क्योंकि हम में से मेजोरिटी जो लोग हैं ना, वो एक सिंपल से हेयर केयर रूटीन तक फॉलो नहीं कर पाते। और इसका रीजन बहुत सिंपल है, इतनी कंफ्यूजन है मार्केट में, पचास किस्म के हेयर प्रोडक्ट्स हैं। कोई कहता है कि ऑयलिंग करो, कोई कहता है हेयर ऑयलिंग मत करो, कोई कहता है शैम्पू एक दफा करो, कोई कहता है शैम्पू छह दफा करो। इतनी कंफ्यूजन है तो हम किसको फॉलो करें। तभी आज की वीडियो में मैं dr madiha bhayani आपके लिए एक perfect effective hair care routine लेकर आई हूँ। आपको फॉलो करने होंगे कुछ ही स्टेप्स और दिन के देने होंगे बस दस से पंद्रह मिनट। I hope ये ज्यादा नहीं मांग रही मैं आपसे। दिन के सिर्फ दस से पंद्रह मिनट देकर आप पा सकते हैं आपके डिजायर्ड हेयर। बहुत सिंपल सा हेयर केयर रूटीन होगा, आपको कोई भी काम धाम नहीं करना होगा, सिंपल से स्टेप्स होंगे जो कि आपको फॉलो करने होंगे। दोस्तों अगर हम साइंटिफिकली बात करें ना, तो आपके हेयर केयर में होने चाहिए सिर्फ तीन बेसिक प्रोडक्ट्स, जो कि आपका हेयर शैम्पू है, कंडीशनर है और आपका है हेयर ऑयल। अब लोगों को ये तक नहीं पता होता कि ऑयल हफ्ते में कितनी दफा करना चाहिए और किस तरीके से करना चाहिए। ये भी आइडिया नहीं है कि शैम्पू कितनी दफा करना चाहिए और शैम्पू करने का प्रॉपर तरीका क्या है। आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि शैम्पू को कितनी दफा करना चाहिए, क्या प्रॉपर इसका वे है। Same goes for oiling. अगर ऑयलिंग हम सही तरीके से नहीं करते ना, तो यही चीज आपके बालों को ग्रो करने की जगह उल्टा नुकसान भी पहुंचा सकता है। अब अगर हम किसी इफेक्टिव हेयर केयर रूटीन की बात करते हैं ना, तो उसमें आते हैं चार स्टेजेस। जो पहला स्टेज है वो है हमारा क्लीनिंग। अब क्लीनिंग इसलिए जरूरी है कि दिन भर में हमारे बालों में जमा हो जाता है बहुत सारा डर्ट, पोल्यूशन और बहुत सारे नॉर्मल सीबम जो आपका स्कैल्प प्रोड्यूस कर रहा होता है। ये सब मिलकर आपके हेयर को और आपके स्कैल्प को बहुत ज्यादा स्टिकी और डर्ट वाला बना देता है। ये जानना बहुत जरूरी है कि अगर आप स्कैल्प की क्लीनिंग नहीं करते ना प्रॉपरली, तो ये आप में इतना डर्ट बिल्डअप कर देता है जिसकी वजह से आपको डैंड्रफ भी हो सकता है, इची स्कैल्प की कंप्लेन भी हो सकती है और वो इन the end lead कर सकता है कि ज्यादा हेयर फॉल हो। तो इसीलिए स्टेप वन है क्लीनिंग। अब आते हैं स्टेज टू पे, जो कि हमारा रिपेयर। रिपेयर इसके लिए जरूरी है कि जो बालों की एक लेयर होती है ना, जो एक शेफ्ट होती है, वो कवर्ड होती है, उसमें एक लेयर डली हुई होती है जिसे हम कहते हैं क्यूटिकल। ये क्यूटिकल हमारे अंदर के बालों का जो शेफ्ट होता है, कॉर्टेक्स, उसको सेव करके रखता है। जैसे हम बाहर से कपड़े पहनते हैं ना, ताकि हमारी बॉडी सेफ रहे, उसको सर्दी गर्मी ना लगे, सिमिलरली क्यूटिकल हमारे बालों की एक लेयर बना के रखता है। अब जो एनवायरमेंटल इफेक्ट्स होते हैं, जो सनरेज होती है, जो पोल्यूशन होता है, हमारा बाहर आना जाना होता है, उससे ये जो क्यूटिकल बाहर की लेयर होती है ना, ये डैमेज हो जाती है। इसी को सेव करने के लिए हमारा स्टेज टू है, वो है हमारा रिपेयर मैनेजमेंट।
Stage three is moisturization, जिसका मतलब ये है कि हम अपने बालों के लिए कुछ ऐसा करें कि हमारे बालों को मॉइस्चर मिले। ये मॉइस्चर इसके लिए जरूरी है कि जो हमारे शेफ्ट के अंदर वाला कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है ना, वो डैमेज ना हो। उसको प्रिवेंट करने के लिए हमें हमारे बालों को मॉइस्चर देना है, नमी देनी है। और स्टेज फोर है कि इस मॉइस्चर को हम रिटेन किस तरीके से करें। मॉइस्चर को रिटेन करना इसके लिए जरूरी है ताकि आपके बाल हेल्दी लुकिंग भी लगे और दिखने में भी बहुत जबरदस्त हो। तो ये चार स्टेजेस है और इसको हमने डिवाइड किया है फाइव केयर रूटीन्स में। यानी आपको सिर्फ फाइव स्टेप्स फॉलो करने हैं और आपका इफेक्टिव से hair care routine बनके रेडी हो जाएगा। इसके लिए चीजें कितनी चाहिए? सिर्फ तीन चीजें चाहिए, एक आपका शैम्पू, एक कंडीशनर और एक है आपका हेयर ऑयल। स्टेप वन है हमारा हेयर वॉशिंग। हेयर वॉशिंग हमारे उस क्लीनिंग वाले पार्ट में आता है जो हमने पहले डिस्कस किया था। अब देखें, डेली जो लोग बाहर का जिनका आना जाना होता है, चाहे वो स्टूडेंट्स हो, चाहे वो ऑफिस वर्कर हो या चाहे वो मजदूर हो, डेली बाहर आते जाते हैं। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन इतने होते हैं जिससे उनके बालों को डैमेज होता है। चाहे वो एक फीमेल हो या चाहे वो एक मेल हो या जिनके बाल छोटे हो या बड़े हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो लोग अगर घर के अंदर भी रहते हैं ना, उनके बालों और स्कैल्प में भी डर्ट और पोल्यूशन जमा हो जाता है। काफी लोगों को जो स्वेटिंग आती है ज्यादा, स्पेशली समर्स में, उससे भी उनके बाल बहुत स्टिकी हो जाते हैं और उनमें डर्ट का एलिमेंट ज्यादा बढ़ जाता है। इसके लिए हेयर वॉशिंग बहुत जरूरी है। जिस तरीके से हमारे बॉडी में जो बाकी पार्ट्स होते हैं उनको हम साबुन से धो लेते हैं, जिससे अगर हाथ गंदे हो, आप वॉशरूम से होकर आए हो या आपने अभी रिसेंटली खाना खाया हो, तो आपको खाली पानी से अगर आप हाथ साफ करेंगे तो उससे काम नहीं चलेगा, आपको उसके लिए साबुन इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। सिमिलरली जब हमारा स्कैल्प और हमारे हेयर स्टिकी और डर्ट वाले हो जाते हैं ना, तो हम खाली पानी से वॉश नहीं कर सकते, हमको उसको साफ करना होगा। लेकिन हम साबुन अपने स्कैल्प पे अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि जो साबुन होता है ना वो हमारे स्कैल्प और हेयर के लिए थोड़ा सा हार्श हो जाएगा। इसके लिए जो हम प्रोडक्ट यूज करते हैं उसे हम कहते हैं शैम्पू। अब ये जो शैम्पू होता है ना, इसकी साइंस में हम नहीं जाएंगे, हम सिर्फ ऊपर ऊपर से समझ लेते हैं। हम सब ये बात जानते हैं कि ये जो शैम्पू होता है हमारे स्कैल्प और हमारे हेयर को सिर्फ साफ करने का काम करता है। वो हमारे हेयर और स्कैल्प से सारे डर्ट को लेके चला जाता है, लेकिन साथ ही साथ वो हमारे स्कैल्प पे मौजूद जो हमारा नेचुरल ऑयल होता है जिसे हम सीबम कहते हैं, उसको भी वॉश ऑफ कर लेता है, जो कि एक हद तक वो भी जरूरी है, ये नुकसानदेह नहीं है। जितना भी पुराना ऑयल हमारे स्कैल्प पे जमा हो रहा होता है ना, उसकी क्लीनिंग भी जरूरी है ताकि नया ऑयल प्रोड्यूस हो और हमारा स्कैल्प और फ्रेश महसूस करे। लेकिन डेली स्कैल्प वॉश करने से काफी हद तक चांसेस है कि आपका स्कैल्प बहुत ड्राई हो जाए। इसके लिए अब ये जानना बहुत जरूरी है कि हेयर वॉशिंग किस तरीके से प्रॉपरली की जाए, शैम्पू किस तरीके से प्रॉपरली इस्तेमाल किया जाए। इसको हम डिवाइड करते हैं कुछ सेक्शंस में और पहले हम बात करते हैं कि कितना फ्रीक्वेंटली हमें शैम्पू करना चाहिए। देखिए, मेरा ये कहना है कि मिनिमम आपको हफ्ते में दो दफा शैम्पू करना चाहिए और काफी दफा देखा गया है कि आइडियली जो लोग हफ्ते में तीन दफा शैम्पू करते हैं ना, उनके बाल अच्छे और हेल्दी रहते हैं। मैं पर्सनली हफ्ते में तीन दफा शैम्पू करती हूँ और मेरे बाल ज्यादा ड्राई भी नहीं होते, हेल्दी लुकिंग भी होते हैं और क्लीन भी रहते हैं, साथ ही साथ डैंड्रफ और इचीनेस भी नहीं होती। लेकिन ये फ्रीक्वेंसी आपके अकॉर्डिंग डिफर कर सकती है। अगर आप ऐसे बंदे हैं जिनका रोज का बाहर का आना जाना है, आप कोई मजदूर है, कोई कंस्ट्रक्शन वर्कर है या आप डेली जिमिंग करते हैं, तो हो सकता है कि आपके स्कैल्प पे ज्यादा स्वेट और डर्ट जमा होता हो, तो इस केसेस में हो सकता है कि आपको डेली हेयर वॉश भी करना पड़े, वो भी आपके लिए सही है। और अगर आप कोई ऐसे इंसान है जो कि हमेशा इंडोर ही रहते हैं, बाहर ज्यादा आना जाना नहीं करते, तो हो सकता है आपके लिए हफ्ते में सिर्फ दो दफा ही हेयर वॉश बहुत सफिशिएंट हो। इसके लिए हेयर वॉश फ्रीक्वेंसी आप पर डिपेंड करती है, आपके डेली रूटीन पे डिपेंड करती है। जो हेयर वॉश रूटीन मेरा है वो हो नहीं सकता कि वो आपका भी सेम हो। हेयर वॉशिंग का जो दूसरा पार्ट है वो है कि टेम्परेचर ऑफ वाटर। आप में से कितने लोग हैं जो कि अपने बालों को वॉश करने के लिए ठंडा पानी इस्तेमाल करते हैं, वो कमेंट कीजिए। कितने लोग हैं जो कि गर्म पानी इस्तेमाल करते हैं, वो कमेंट कीजिए। और कितने लोग हैं जो कि नॉर्मल वाटर यूज करते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर वाटर। मैं पर्सनली इसके लिए गिल्टी हूँ, मैं हमेशा गर्म पानी का ज्यादा यूज करती थी, जिससे हुआ क्या कि बाल बहुत ज्यादा डैमेज हो जाते हैं और उसका जो क्यूटिकल होता है ना बाहर के लिए, वो बिल्कुल डैमेज हो जाती है, वो उसको फाड़ के रख देता है, तो अंदर का जो कॉर्टेक्स होता है वो एक्सपोज हो जाता है एनवायरमेंट से, जिससे आपके स्प्लिट एंड ज्यादा होते हैं, बाल रफ ज्यादा लगते हैं, डैमेज ज्यादा होते हैं और ड्राई लुकिंग लगते हैं। इसके लिए ये बहुत जरूरी है कि पानी का टेम्परेचर आप बिल्कुल अच्छे से डिसाइड करें। अब सही टेम्परेचर कौन सा होता है? ना ज्यादा गर्म होता है ना ही ज्यादा ठंडा होता है। हमेशा अपने बालों को नॉर्मल रूम टेम्परेचर, जो कि हम मीडियम कहते हैं ना, कि ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा, उस टेम्परेचर से आप बाल हमेशा वॉश करेंगे। और ये बात साइंटिफिकली भी प्रूवन है, साथ ही साथ आयुर्वेदा में भी ये बात कही गई है कि ये शोल्डर से, गर्दन से ऊपर जो है ना वो आप गर्म पानी नहीं डालें। रीजन सिर्फ ये है कि ये आपके बालों को प्रोटेक्ट करता है अगर आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाटर इस्तेमाल करते हैं। अगर तो आप ठंडा पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कंफर्टेबल है तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन काफी लोग उसके लिए कंफर्टेबल नहीं होते, इसके लिए रूम टेम्परेचर will suffice. अब आते हैं स्टेप थ्री पे, जो कि काफी लोग गलत करते होंगे I am sure, कि शैम्पू करने का प्रॉपर तरीका क्या है। नॉर्मली ये देखा गया है कि लोग शैम्पू लेते हैं, अपने बालों को इस तरीके से चुड़मुड़ करते हैं और हो गया काम, बस खत्म हो गया, शैम्पू फौरन से वॉश कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है शैम्पू करने का। शैम्पू करने का जो सही तरीका है ना वो ये है कि आप आराम से अपना टाइम ले और आपका स्कैल्प, स्कैल्प कहते हैं जो खोपड़ी के ऊपर आपकी स्किन होती है ना, उसको अच्छे से क्लीन करें। इसकी एग्जाम्पल इस तरीके से है कि अगर आपके हाथ गंदे होते हैं तो क्या आप हाथों की हथेली को धोते हैं या खाली नाखून को धोकर निकल जाते हैं। सिमिलरली जो हम जल्दबाजी में खाली अपने हेयर शेप, हेयर शेप से मतलब है बालों की लंबाई को धोकर छोड़ देते हैं ना, ये गलत है। आपको फोकस करना होता है अपने स्कैल्प पे। जो सेकंड मिस्टेक लोग करते हैं वो ये करते हैं कि बहुत सारा शैम्पू लेते हैं और अपने शेफ पे लगा देते हैं। अगर आप अपने बालों की लेंथ यानी शेफ पे ज्यादा शैम्पू लगाते हैं ना, उससे आपके बालों का मॉइस्चर उड़ जाता है। जब बालों का मॉइस्चर उड़ जाता है तो बाल और ज्यादा वीक हो जाते हैं और इन रिटर्न आपको हेयर फॉल ज्यादा हो जाता है। तो ये शैम्पू आपका हेयर फॉल का रीजन हो सकता है? बिल्कुल, अगर आपने गलत तरीके से इस्तेमाल किया तो ही। इसका सही तरीका ये है कि आप कभी भी शैम्पू को लेकर डायरेक्ट अपने बालों की लेंथ पे नहीं लगाएंगे। आप शैम्पू लेंगे, थोड़ा सा अपनी फिंगर पे लेंगे, डायरेक्ट नहीं लगाएंगे। फिंगर्स में लिया और फिंगर के जरिए फिर आपने स्कैल्प पे डायरेक्ट अपनी फिंगर्स को यूज किया, अच्छे से मसाज किया। जिस तरीके से हम हेयर ऑयलिंग करते हैं, हेयर ऑयल की मसाज करते हैं, उसी तरीके से आपको यहाँ पे शैम्पू की भी अच्छे से मसाज करनी है कि आपका स्कैल्प अच्छे से क्लीन हो जाए। कभी आपने हाथ से खाना खाया हो और आप सरसरी तौर पे अपने हाथ धो ले साबुन से, बिल्कुल भी ध्यान से ना धोए, जल्दबाजी में धो ले, फिर वो आप हाथ स्मेल करके देखिएगा, उसमें खाने की स्मेल बाकी रहेगी, वो अच्छे से वॉश आउट नहीं होगी। अच्छे से वॉश आउट करने के लिए आपको थोड़े से एक दो मिनट देने पड़ेंगे अपने हैंड को वॉश करने के लिए। सिमिलरली स्कैल्प पे भी आपको एक से दो मिनट देना होगा। सुकून से अपने स्कैल्प को अच्छी तरीके से वॉश कीजिए कि सारा स्कैल्प में से डर्ट, पॉल्यूशन और हर चीज आपकी निकल जाए और आपका स्कैल्प हेल्दी हो जाए और नया सीबम बनाने के लिए रेडी हो जाए। अब जब आपने स्कैल्प को अच्छे से जब मसाज किया तो उसमें बहुत सारा झाग भी बनेगा। जब वो झाग बनेगा ना, उसको आपको यूज करना है अपनी बालों की लेंथ के लिए। बालों की लेंथ के लिए अलग से शैम्पू लेने की नीड नहीं होनी चाहिए। कोशिश करके वही जो आपका झाग बना था वही हम इस शैम्पू को हेयर लेंथ के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों ये थी हेयर वॉशिंग की टेक्निक कि हेयर वॉश कब करना है, किस तरीके से करना है, इसका प्रॉपर वे क्या है। अब आते हैं हमारे स्टेप टू पे, जो कि है हमारा मॉइस्चर यानी कंडीशनर। देखिए कंडीशनर का नाम सुनकर काफी लोग डर जाते हैं। काफी डी आई वाई रेमेडीज में हमने सुना है कि कंडीशनर इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करो। देखिए जो कंडीशनर होते हैं ना, ये बने ही इसलिए होते हैं कि आपके बालों का मॉइस्चर दोबारा से लेकर आते हैं। जब हम शैम्पू करते हैं ना, तो आपने एक बात नोट की होगी कि शैम्पू के बाद आपके बालों का मॉइस्चर उड़ जाता है, बाल काफी हद तक ड्राई और डैमेज नजर आने लगते हैं। अब उसका मॉइस्चर वापस लाना है तो वो हम कैसे ला सकते हैं? या तो हम कंडीशनर से ला सकते हैं या कंडीशनर जैसे घर के डी आई वाईज को हम यूज कर सकते हैं, जो कि आपके बालों के मॉइस्चर को दोबारा से लाता है और आपके बालों को ना सिर्फ स्मूथ बनाता है, उनका टेक्सचर अच्छा करता है, बल्कि साथ ही साथ उनको लुक वाइज भी बहुत अच्छा करता है और हेल्दी और मोटा लुकिंग बनाता है, यानी थिक लुकिंग बनाता है। अब काफी लोगों ने तो नीचे कमेंट कर भी दिया होगा कि dr madiha bhayani कि हम किस तरीके से कंडीशनर को इस्तेमाल करें और कितना ऑफन इस्तेमाल करें। तो why not, मैं आपको इसकी डिटेल बताने वाली हूँ। देखिए इसको भी हम डिवाइड करते हैं कुछ सेक्शंस में। जो पहले सेक्शन में हम बात करेंगे वो ये है कि कितना फ्रीक्वेंटली हमको हेयर कंडीशनर लगाना चाहिए। वैसे तो कहा यह जाता है साइंटिफिकली, मेडिकली कि आप कंडीशनर अपने हर हेयर वॉश के बाद कर सकते हैं, लेकिन ट्रस्ट मी, मैं डेली के कम से कम पच्चीस से तीस पेशेंट्स देखती हूँ जो कि कंफर्टेबल नहीं होते कि कंडीशनर हम डेली हर हेयर वॉश के बाद अप्लाई करें। तो I am with you people, don't worry at all. हमने इसका ऑल्टरनेट भी तैयार करके रखा है। अगर आप चाहते हैं तो हफ्ते में एक दिन कंडीशनर इस्तेमाल कर लीजिए और कंडीशनर एक हफ्ते में एक दिन इस्तेमाल करने के बाद जो आप बाकी दिन हेयर वॉश करते हैं उस दिन आप चाहें तो फ्लेक्स सीड जेल बनाकर एज अ कंडीशनर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल नेचुरल रेमेडी होती है, इसमें केमिकल्स नहीं होते। आप एक्सपेरिमेंट करके भी देख सकते हैं कि पहले आपने कुछ टाइम एक हफ्ते में एक दिन पहले आपने कंडीशनर इस्तेमाल किया और बाकी दिन आपने फ्लेक्स सीड जेल या दूसरे Hair serums के डी I Y इस्तेमाल किए, या अगली दफा आपने कंडीशनर दो दफा इस्तेमाल किया और आपने डी I Y एक दफा इस्तेमाल किया। आप एक्सपेरिमेंट करके देखिए कि आपके बालों को क्या चीज सूट करती है, वही आप करेंगे, क्योंकि डिपेंड करता है आपके हेयर टाइप पे भी। मेरे बताने से एक रिजिड एक रूटीन कि आपको दो दफा ही कंडीशनर करना है वो काम नहीं करेगा। You have to experiment and you have to see कि आपके हेयर टाइप के लिए क्या बेटर रहता है। अब सेकंड सवाल ये आता है कि कंडीशनर अप्लाई करने का सही तरीका क्या है। जो कंडीशनर अप्लाई करने का प्रॉपर तरीका है ना, वो ये है कि जब आपने अपने बाल शैम्पू से वॉश कर लिए, आपने उन बालों को रिंस कर लिया पानी डालकर, अब जो आपके बाल बचे ना, तो जो इसकी हेयर लेंथ है ना, सिर्फ आप उसी में कंडीशनर अप्लाई करेंगे। लेकिन किस तरीके से करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपके बाल गीले हैं जिसमें से पानी अभी टपक रहा है, आपको इन शेफ्ट को लेकर अच्छे से निचोड़ लेना है, मोड़ना नहीं है उसको, बिल्कुल मतलब चुड़मुड़ नहीं कर देना, उसको पूरा ड्राई नहीं कर देना, आपको हल्के से बस निचोड़ना है। अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप उसको इस तरीके से भी निचोड़ सकते हैं, इस तरीके से थोड़ा सा प्रेस कर कर। अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप इसको इस तरीके से दबाकर भी, डैप डैप कर कर भी अपने बालों को निचोड़ सकते हैं। अब पानी हल्का फुल्का सा निकल जाएगा, बिल्कुल ड्राई बाल नहीं होंगे, ऑब्वियसली आपके बाल डैम्प ही रहेंगे। अब उसमें आपको सिर्फ हेयर लेंथ में ही कंडीशनर अप्लाई करना है। जो शैम्पू था वो हम अपने स्कैल्प पे अप्लाई कर रहे थे, याद है, शेफ पे हम डायरेक्ट नहीं अप्लाई कर रहे थे। लेकिन जो कंडीशनर है ना वो इसका उल्टा है, वो हम सिर्फ हेयर शेफ यानी बालों की लंबाई पर ही अप्लाई करेंगे, स्कैल्प पे अप्लाई नहीं होता कंडीशनर। अब आती है एक इम्पॉर्टेंट बात, जो है शैम्पू हम करते हैं ना उसको आपको एक से दो मिनट ही करना चाहिए। शैम्पू किया, एक से दो मिनट मसाज करी और फौरन हाथों हाथ आपने उसको वॉश कर लिया। लेकिन जो कंडीशनर होता है ना उसको आपको अपनी बालों की लेंथ पे कम से कम तीन से पांच मिनट लगाकर रखना चाहिए। इसमें जल्दबाजी मत करिएगा। I know काफी लोग होते हैं जो कि कहते हैं कि भाई जल्दी से इसको वॉश करके निकाल दो, उसका कोई भी बेनिफिट नहीं होता। आपको उसको कम से कम तीन से पांच मिनट लगा कर रखना है और फिर आपको उसको अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है। अब है हमारा step three which is drying your hair. Shampoo कर लिया, कंडीशनर कर लिया, बाल अब गीले हैं, अब इसको ड्राई कैसे करें? कितने लोग हैं जो कि आपने देखा होगा कि बालों को वॉश करने के बाद या तो टावल के ऊपर बांध देते हैं अपने टावल को बालों से। अगर आप टावल बांधते हैं ना शावर करने के बाद तो ये आपके बालों को और डैमेज करता है और स्प्लिट एंड्स कॉज करता है। इसको बिल्कुल भी मत कीजिएगा। या अगर आप ड्राई करते हैं तो आपने देखा होगा लोगों को कि अपने बालों को बिल्कुल जोर जोर से रगड़ते हैं या बालों को साइड करके टावल इस पे इस तरीके से इसको मारते हैं ताकि बाल अच्छे से ड्राई हो जाए। ये सारी चीजें आपके बालों के क्यूटिकल को बहुत डैमेज करती है और जब क्यूटिकल बाहर से डैमेज हो जाता है ना तो वो दरवाजा खोल देता है कि भाई अंदर आओ और कॉर्टेक्स को भी डैमेज करो। और वंस एक दफा अगर कॉर्टेक्स डैमेज हो जाता है ना तो आपके बाल वीक होकर डेफिनेटली फॉल करेंगे, उसको हेयर फॉल से कोई भी नहीं रोक सकता। इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम ये जाने कि किस तरीके से हमको बालों को ड्राई करना है। तो चल के देखते हैं। देखिए, जिस तरीके से आपने conditioner अप्लाई करने से पहले अपने बालों को पहले निचोड़ा था हाथ से, उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी ड्राई करने से पहले अपने बालों को अच्छे तरीके से निचोड़ लेना है। और फिर जो बाल गीले रह जाएंगे ना, आपको टॉवल लेकर उसको हल्के हाथों से डैब डैब कर कर पानी को सोक कर लेना है। हो सकता है कि इसमें टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगे, लेकिन ये आपके बालों की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका पचास परसेंट हेयर फॉल आपके बालों को रफ हैंडल करने से ही होता है। अगर हम ये रफ हैंडल करना रोक देना तो हमारे बालों को काफी अच्छी हेल्थ मिलेगी और आपके बालों का जो फॉल हो रहा है ये हेयर फॉल भी बहुत कम हो जाएगा। तो बालों को पहले आपने अच्छे से हाथ से ड्राई किया, फिर आपने टॉवल को लेकर अच्छे तरीके से डैब डैब किया, बिल्कुल रिगरसली आपने उसको नहीं निचोड़ा, और फिर जितना भी मॉइस्चर रह जाता है वो नेचुरली आपका एयर ड्राई हो जाता है। ड्राई करने के लिए कोशिश कर कर आप किसी भी हीट एप्लीकेशन का अप्लाई नहीं करेंगे, जैसे कि आपका ड्रायर हो गया या आपके ब्रशेस हो गए या आपका स्ट्रेटनिंग हो गया। कभी भी हीट एप्लीकेशन से जो बाल ड्राई करते हैं ना, हमेशा उसमें हमेशा आप देखेंगे कि स्प्लिट एंड्स जरूर होंगे, आपके बाल का जो क्यूटिकल होगा वो बहुत हद तक डैमेज हो जाता है। इसके लिए हीट एप्लीकेशन से भी आपको बहुत हद तक परहेज करना चाहिए, स्पेशली अगर आप ये hair care routine apply कर रही हैं ताकि आपका हेयर फॉल रुक जाए, तब तक तो आप हीट एप्लीकेशन जरूर से रोक देंगे। वंस आपका हेयर फॉल रुक जाएगा, आपके हेयर थोड़े से बेहतर हो जाएंगे, फिर आप चाहें तो once a month heat application कर सकते हैं। अब आता है हमारा next step which is your hair brushing या कोम्बिंग। आप में से I am sure ninety percent लोग, स्पेशली जिनके बाल लंबे हैं, उन्होंने ये बात नोट की होगी कि जब भी अपने बालों को कोम करते हैं ना तो आपको हेयर फॉल ज्यादा नजर आता है। रीजन सिर्फ ये है कि हम सही तरीके से अपने बालों को ब्रश या कोम नहीं करते हैं। मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से इसको सही से करना है। देखिए, इसे कुछ रूल्स हैं। जब भी अपने बालों को आप ब्रश या कोम करेंगे ना तो कोशिश कर कर हमेशा सेक्शंस में करें, छोटे छोटे सेक्शंस लें और उसको कोम करें। सारे बालों को लेकर अगर आप एक साथ कोम करेंगे और स्पेशली अगर आपके लंबे बाल हैं या आपके थिक बाल है तो उसमें कंघी फंसेगी, जिससे आपको हेयर फॉल और hair loss ज्यादा नजर आएगा। सेक्शंस करने के बाद कोशिश ये करिएगा कि आप जो बालों की जो नीचे वाला हिस्सा होता है ना, टिप से लेकर इस तरीके से कोम करें और आहिस्ता आहिस्ता फिर ऊपर आते जाएं। ये टेक्निक मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी बताई थी, जिसमें मैंने आपको हेयर ऑयलिंग की टेक्निक बताई थी और उसमें काफी लोग देखकर हैरान हो गए थे। मैंने आपको लाइव दिखाया था कि किस तरीके से मैंने आपके सामने हेयर ऑयलिंग की थी और हेयर कोम्बिंग की थी, जिससे बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं हुआ था, जीरो अंडा हेयर फॉल हुआ था। तो आप चाहें तो इस वीडियो के बाद वो वीडियो भी देख सकते हैं ताकि आपको ज्यादा बेहतर आइडिया हो जाए। अब जो नेक्स्ट रूल फॉलो करना है हमको हेयर कॉम्बिंग में, वो ये है कि हेयर कॉम्ब कौन सा इस्तेमाल करें। देखिए, मार्केट में काफी ऐसे हेयर कॉम्ब आते हैं जो कि वेट हेयर कॉम्ब होते हैं या डी टेंगलिंग वाले हेयर कॉम्ब होते हैं, लेकिन काफी लोगों के लिए वो लेना बहुत ज्यादा कन्वीनियंट नहीं होता। उसमें फायदा ये होता है कि जो उसके ब्रिसल्स होते हैं ना, जिसके दांत होते हैं, वो बेंड हो जाते हैं, लेकिन आपके बालों को अटकने नहीं देते। लेकिन ट्रस्ट मी, मैंने खुद भी अभी तक वो नहीं लिया क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अगर मेरा ऑलरेडी हेयर फॉल बहुत कम है तो मुझे इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप भी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो that's perfectly fine. मैं आपको ऑल्टरनेट देती हूँ। ये जो लकड़ी का कंघा देख रहे हैं, ये आराम से आपको मार्केट में या ऑनलाइन मिल जाता है। ये लकड़ी का कंघा आपके बालों की हेल्थ को प्रिजर्व करता है, हेयर फॉल को रोकता है और आपकी हेयर ग्रोथ में भी मदद करता है। अगर आपके पास लकड़ी का कंघा नहीं है ना, तो जो नॉर्मल व्हाइट टूथ वाले आते हैं जिसमें जो उसके दांत होते हैं वो दूर दूर होते हैं, वो भी आपके बालों को टेंगल कम से कम करेगा और आपके बालों के ब्रेकेज को रोकेगा। तो आप चाहें तो वो कंघा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, लगती छोटी सी है लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारे जो हेयर ब्रशेस और जो हेयर कॉम्ब होते हैं ना, उसकी कंडीशन क्या है, वो उसका हाइजीन लेवल क्या है। ये है मेरी एक पेशेंट का ब्रश जो कि मैंने खास उनसे रिक्वेस्ट करके रखा था। आप इस ब्रश की हालत देख सकते हैं कि किस तरीके से है। ये बिल्कुल टूटा हुआ ब्रश है, बिल्कुल इसकी कंडीशन देखे, इसमें बाल देखे, इसमें डर्ट देखे, और यही वो ब्रश इस्तेमाल कर रही थी और उससे उनका हेयर फॉल ज्यादा बढ़ रहा था। उन्होंने सिर्फ अपना हेयर ब्रश चेंज किया और न्यू हेयर ब्रश लेने से ही उनका हेयर फॉल चालीस परसेंट तक कम हुआ, उन्होंने काउंट करके तक देखा है। सिमिलरली हमारे हेयर ब्रशेस और हेयर कॉम्ब्स को हम वॉश नहीं करते। लास्ट मुझे बताइए कमेंट कर कर के आखिर दफा आपने अपने हेयर ब्रश को कब वॉश किया था। जिस तरीके से हम मेकअप के ब्रशेस को वॉश करके रखते हैं ना ताकि हमारी स्किन पे खराबी ना हो जाए, कोई पिंपल एक्नी ना हो जाए, सिमिलरली हमें हमारे बालों के ब्रश को भी वॉश करके रखना चाहिए। आप महीने में कम से कम एक दफा इसको अच्छे से क्लीन करें और उसको ड्राई होने दें, एयर ड्राई होने दें, फिर आप अपने बालों पे यूज करें। अब देखिए स्कैल्प को तो हम वॉश कर कर क्लीन कर लेते हैं, लेकिन हमारे ब्रशेस और जो कोम्स होते हैं वो गंदे होते हैं, तो स्कैल्प जो क्लीन है उस पे हम फिर से वो गंदा ब्रश लगा रही हैं तो फिर से वो सारी गंदगी तो हमारे स्कैल्प पे जा ही रही है। तो स्कैल्प क्लीन करने का कोई फायदा नजर आता है आप नहीं ना। इसीलिए कम से कम महीने में एक दफा या पंद्रह दिन में एक दफा अगर आप कर सके तो बहुत बेहतरीन है कि आप अपने ब्रशेस को अच्छे तरीके से वॉश कर लीजिए। अब आते हैं हमारे स्टेप नंबर फाइव पे, which is your oiling.
ये जो स्टेप फाइव है जिसे हम ऑयलिंग कह रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ट्रेडिशनली हमने देखा है कि हमारी नानी दादी के जमाने से कोकोनट ऑयल, आंवला ऑयल, अब न जाने कितने सारे ऑयल चलते आ रहे हैं, जिससे वो कहती है कि बालों को सेफ्टी प्रोवाइड होती है। उनकी बात काफी हद तक सही भी है। ये जो लेयर हम अप्लाई कर रहे हैं ना, ये हम इसलिए अप्लाई कर रहे हैं ताकि हमारे बालों को अच्छे से मॉइस्चर प्रोवाइड हो। अब आप सोचेंगे कि कंडीशनर भी हमने अप्लाई किया था ताकि हमारे बालों को मॉइस्चर रिटेन रहे, तो बिल्कुल, लेकिन जो कंडीशनर था ना वो वक्त गुजरने के साथ साथ उसका मॉइस्चर का जो इफेक्ट है वो खत्म होने लगता है या कम होने लगता है। अगर हम इसमें एक और लेयर ऐड कर ले जो कि हमारी ऑयलिंग की लेयर है, तो उससे हमारे बालों का मॉइस्चर और रिटेन रहता है। आप दो लोगों को देख लीजिए, एक जो ऑयलिंग अप्लाई करते हैं रेगुलरली और एक जो हमारे अपने बालों में बिल्कुल भी ऑयल अप्लाई नहीं करते। हो सकता है कि बालों की लेंथ उनकी बड़ी हो सकती है, लेकिन जिन जो लोग अपने बालों में ऑयल अप्लाई नहीं करते ना, उनके बालों का जो टेक्सचर है वो आपको बहुत हद तक खराब मिलेगा, बाल रफ मिलेंगे, स्प्लिट एंड्स मिलेंगे और डैमेज नजर आएंगे। इसके लिए हेयर ऑयलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बारी यहाँ पे ये आती है डिस्कस करने की कि काफी लोग हेयर ऑयलिंग से कंफर्टेबल नहीं होते, तो वो क्या कर सकते हैं। अगर तो हेयर ऑयलिंग से कंफर्टेबल नहीं है तो हम यूज कर सकते हैं hair serums. Hair serums का काम भी यही होता है कि वो आपके बालों में एक प्रोटेक्टिव सी लेयर देते हैं और आपके बालों को मॉइस्चराइज करते हैं। अगर आप हेयर ऑयलिंग कर सकते हैं then prefer hair oiling, और सिरम्स आप वंस अ मंथ लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप हेयर ऑयलिंग बिल्कुल से अवॉइड करना चाहते हैं तो फिर आप सिरम्स अपने बालों में हर वॉश के बाद रेगुलरली अप्लाई करेंगे। अब बारी ये आती है डिस्कस करने की कि हेयर ऑयलिंग करनी किस तरीके से है। नॉर्मली लोगों को देखा गया है कि हेयर ऑयल लिया, बहुत सारा अपने बालों में लगाया, इतना हेयर ऑयल लगाते हैं कि वो लिटरली टपक रहा होता है, या तो ये माथे से या बालों के नीचे से। इतना ऑयल आपको नहीं लगाना, ये आपको बिल्कुल भी कोई एक्स्ट्रा फायदा नहीं देता, ट्रस्ट मी। आपको सिर्फ एक हल्की सी लेयर लगानी है, ऐसी लेयर लगानी है कि वो टपके नहीं आपके बालों से, वो आपके बालों में जाके स्टे कर जाए। अब जो हेयर ऑयल होते हैं ना, हेयर ऑयल आपके बालों में एक वाटर प्रूफ लेयर बन के रखता है। ऑयल लगाने के बाद अगर आप कोई भी वाटर की रेमेडीज पे लगाते हैं जैसे कि रोज वाटर, तो उस पे कोई भी फायदा नहीं होगा। काफी लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या हम ऑयल लगाने के बाद ऑयली हेयर पे रोजमेरी वाटर लगा सकते हैं? The answer is no. देखिए, लगाने को तो आप लगा सकते हैं लेकिन वो काम ही नहीं करेगा, वो एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। रीजन बीइंग कि अगर आपकी तेल की एक लेयर होती है ना, तो उसमें जब आप पानी डालेंगे तो वो ऊपर की सतह पर रहेगा, वो नीचे एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, तो बालों के अंदर एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, तो उस चीज का क्या फायदा होने वाला है, राइट? तो इस तरीके से आपको अपने बालों में एक ऑयल की लेयर लगानी है। अब सवाल आता है कि ऑयल हम किस तरीके से लगाएंगे। देखिए, अगर आपका ऑयली स्कैल्प है, आपका ऑयल ज्यादा बनता है आपके सर पे, तो आप ऑयल को सिर्फ अपने बालों की लेंथ में लगाएंगे और कोशिश कर कर ऐसे हेयर ऑयल लेंगे जो कि आपके हेयर टाइप को सूट करते हैं। इसे मैंने अलग से काफी दफा वीडियोस में आपको बताया है, आप वो वीडियोस देख सकते हैं। लेकिन अगर आपका स्कैल्प ड्राई है, इसका पता कैसे चलेगा कि आपकी बॉडी में बाकी चीजें भी ड्राई होंगी। जैसे मेरे हाथ होते हैं वो काफी ड्राई होते हैं, मुझे यहाँ पे एक्जिमा का प्रॉब्लम है, आपको दिख भी सकता होगा। मेरी स्किन बहुत ड्राई रहती है, फेस की भी। तो सिमिलरली मुझे पता है मेरा स्कैल्प ड्राई है। ड्राई स्कैल्प का मतलब ये नहीं कि हर वक्त आपको इचिंग होगी, नहीं। अगर आप अपने hair care routine properly follow कर रही हैं तो हो सकता है कि आपके स्कैल्प पे इचिंग ना हो, लेकिन स्टिल वो ड्राई उसका जो टेक्सचर हो। तो अगर आपका स्कैल्प ड्राई है ना, तो आप ये करेंगे कि आप अपने स्कैल्प पे भी ऑयलिंग करेंगे। Then again oil सिर्फ इतना लेंगे कि उस पे एक लेयर हो जाए, बहुत सारा ऑयल अप्लाई नहीं करना आप लोगों को। अब काफी लोगों को आपने हेयर ऑयलिंग करते हुए देखा होगा कि बालों को बिल्कुल आपस में चढ़ोड़ मरोड़ देते हैं और ऐसे हेयर ऑयल करते हैं कि बाल का जो जो आपका हेयर फॉल हो रहा होता है ना, वो पहले से डबल हो रहा होता है। तो लोग ये सोचते हैं कि हेयर ऑयल से हमारा जो है वो हेयर फॉल बढ़ रहा है, हालांकि ऐसा नहीं है। हेयर ऑयलिंग से आपका नहीं बढ़ता हेयर फॉल, बल्कि वो टेक्निक से बढ़ता है। तो आपका हेयर फॉल डिपेंड करता है कि आपकी क्या टेक्निक है हेयर ऑयलिंग। हेयर ऑयलिंग की टेक्निक आपकी साइंटिफिकली प्रूवन होनी चाहिए कि किस तरीके से आप बालों में मसाज करते हैं, स्कैल्प का मसाज करते हैं कि आपके बालों की ग्रोथ भी डबल हो और साथ ही साथ आपका जो हेयर फॉल हो रहा है ना वो जीरो हो जाए।
मैंने ये करके दिखाया है इन दो वीडियो में, आप फौरन से जाके वीडियो को देखिए और इसकी टेक्निक जानिए। मैं आपसे मिलती हूँ इस वीडियो में। Till then bye bye.